हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK VERMA ELECTRICAL पर। तो फाइनली दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करेंगे UPPCL Tg2 891 vacancy, इसकी फाइनल कट ऑफ कितना जा सकती है। और जैसा कि आपको पता है दोस्तों, इसका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो आपका 9 तारीख से और 12 तारीख के बीच होने वाला है। तो जानेंगे कौन सी शिफ्ट में कितना मिनिमम बच्चे को, अ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में शामिल किया गया है। काफ़ी बच्चों के यही सवाल रहते हैं कि सर मेरा फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा या नहीं होगा दोस्तों, तो इन सब बातों पर वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए फिर दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का कोई भी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो भाई दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं थोड़ा, मेरे पास टाइम का अभाव रहता है, तो ये जो डाटा है एक अपने जानने वाले हैं, उन्हीं ने मेरे पास भेजा है और उन्होंने पूरा एनालिसिस किया है। तो उस पर भी मैंने थोड़ा बहुत, मैंने भी उस पर एनालिसिस किया है और उसी को देखते हुए मैं आपको फाइनल कट ऑफ बताने जा रहा हूँ कि आपकी बार फाइनल कट ऑफ कितना रह सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ से आप देख सकते हैं कौन सी शिफ्ट में मिनिमम कितने बच्चे को बुलाया गया है वेरिफिकेशन के लिए, और कौन सी शिफ्ट में कितना नॉर्मलाइजेशन मिल रहा है, और कौन सी शिफ्ट सबसे हार्ड नंबर पर रहने वाली है, पहले नंबर पर या दूसरे पर, वो सारी जानकारी यहाँ से मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो ये जो कैंडिडेट है ये ओबीसी का है। यहाँ से आप देख पा रहे हैं जो सत-, सात की जो फर्स्ट सेकंड है वो सबसे हार्ड रखी गई है, क्योंकि इसमें जो मिनिमम बच्चे को बुलाया गया है 104 नंबर पर ओबीसी को वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। और हार्ड की बात करें तो सबसे एक नंबर पर हार्ड की ये रहने वाली है। और नॉर्मलाइजेशन की बात करें तो दोस्तों इसमें 37 नंबर का नॉर्मलाइजेशन, जिस बच्चे के 104 नंबर थे उसको 37 नंबर का नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर मिल रहा है। और जैसे जैसे नंबर बढ़ते जा रहे हैं, यानी 104 से ऊपर जैसे जैसे बच्चों ने प्राप्त किए हैं, उनको इस वाले बच्चे की अपेक्षा ज़्यादा नॉर्मलाइजेशन आप उनको मिलने वाला है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैंने आपको पिछली कई वीडियो में नॉर्मलाइजेशन के बारे में आपको बताया है किस प्रकार से ये फॉर्मूला काम करता है। और दोस्तों दूसरे नंबर की बात करें तो 17 सेकंड को दूसरे नंबर पर रखा गया है। और तीसरे नंबर की बात करें तो 9 सेकंड इसमें एक ओबीसी 109 नंबर मिनिमम पाया गया है। 10 फर्स्ट चौथे नंबर पर रही है, 110 इसमें पाया गया है। और 8 सेकंड की बात करें तो दोस्तों ये आपकी पाँचवें नंबर पर आ रही है और इसको 29 नंबर का नॉर्मलाइजेशन मिल रहा है। ये मिनिमम वाले बच्चे को मिल रहा है, मैं एक बार फिर बता देना चाहता हूँ, और जिसके ज़्यादा नंबर हैं उसको ज़्यादा मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ से आप देख पा रहे हैं इस प्रकार सारे शिफ्ट इस प्रकार रखी गई हैं। जो डाटा है वो 3 की सेकंड का डाटा प्राप्त, एक्चुअल डाटा प्राप्त नहीं हुआ है। बाकी सब शिफ्ट का डाटा यहाँ पर प्राप्त हुआ है। जो बेस शिफ्ट रहने वाली है दोस्तों वो सभी को पता है, 17 की फर्स्ट अब की बार बेस शिफ्ट रहने वाली है। और मिनिमम की बात करें तो दोस्तों 141.25 जो वाला बच्चा है ओबीसी का, उसमें दोस्तों इसको बुलाया गया है वेरिफिकेशन के लिए। इससे नीचे कोई बच्चा ओबीसी का वेरिफिकेशन के लिए नहीं बुलाया गया है दोस्तों। यहाँ से आप देख सकते हैं ये डाटा बिल्कुल एक्चुअल है, एक एक बच्चे से प्राप्त किया गया है दोस्तों। अब दोस्तों बात करते हैं फाइनल कट ऑफ कितना रहने वाली है दोस्तों। तो अनरिजर्व की मैं बात करता हूं दोस्तों, तो कहीं ना कहीं फाइनल कट ऑफ आपकी एक सौ अट्ठावन प्लस माइनस वन रहने वाली है। मान सकते हैं या तो एक सौ सत्तावन जाएगी आपकी कट ऑफ, या अट्ठावन या उनसठ, इतने के आसपास ही आपकी कट ऑफ रहने वाली है। और ओबीसी की दोस्तों मैं बात करता हूं तो आपकी जो फाइनल कट ऑफ है 148 प्लस माइनस वन आपकी बार बिल्कुल कट ऑफ रहने वाली है। एससी की मैं बात करता हूं दोस्तों, जो एससी का जो बच्चा है वो बेस शिफ्ट की मैं बात करता हूं तो लगभग 124 के आसपास डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों जो एससी की जो कट ऑफ है वो आपकी एक सौ उनतीस प्लस माइनस वन आपकी रहने वाली है। और दोस्तों और जो आपकी ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है वो आपकी कहीं ना कहीं एससी और आपकी ओबीसी के बीच में ये कट ऑफ आपकी वेरी करने वाली है दोस्तों। और आपको पता लग जाएगा दोस्तों, आप बेस शिफ्ट में ईडब्ल्यूएस की जो बुलाया गया है बच्चा उसको आप ढूंढ लें और उसमें लगभग 7 से 8 नंबर उसमें आप जोड़कर आप देख सकते हैं इतना कट ऑफ आपकी बार ईडब्ल्यूएस की भी रहने वाली है। तो दोस्तों का, काफ़ी भाइयों के कमेंट थे कि सर फाइनल कट ऑफ कितना रहने वाली है और मिनिमम कितने बच्चे को बुलाया गया है, तो ये सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपकी क्लियर हो गई होगी। एक बार फिर बता देना चाहता हूँ, जो आपकी जनरल की कट ऑफ है एक सौ अट्ठावन प्लस माइनस वन रहने वाली है और ओबीसी की एक सौ अड़तालीस प्लस माइनस वन, और दोस्तों आपकी एससी की जो कट ऑफ है वो आपकी एक सौ उनतीस प्लस माइनस वन आपकी बार रहने वाली है और ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है वो आपकी ओबीसी और आपकी एससी के बीच में आपकी बार ये कट ऑफ रहने वाली है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी, प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से लाइक और शेयर करें। चैनल पर है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं ज़्यादातर इस वीडियो लाता रहता हूँ।